दोस्तों, अगर आपके फ़ोन की बैटरी भी बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाती है, दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी इस प्रॉब्लम का कारण आपके फ़ोन का जो कैमरा होता है वो कैमरा हो सकता है? जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग पता है कि हमारे कैमरा में कुछ ऐसी सेटिंग्स होती हैं जिन्हें दोस्तों अगर आप ON नहीं करते हैं तो दोस्तों आप देखते हैं कि आपकी फ़ोन की बैटरी इतनी जल्दी ख़त्म होती है कि दोस्तों आप चार्ज करते करते थक जाते हैं और आपको दिन भर में कई बार अपना फ़ोन चार्ज करना पड़ता है। तो ऐसे में दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम आपको आपके कैमरा की चार ऐसी खतरनाक सेटिंग के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें दोस्तों अगर आप ON कर लेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी बैटरी का बैकअप इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा, जो बैटरी आपकी बहुत जल्दी जल्दी रिड्यूस होती थी वो एकदम से बंद हो जाएगी और आपकी बैटरी काफ़ी ज़्यादा चलने लगेगी। तो इसे दोस्तों करने के लिए आप लोग इस वीडियो को अच्छे से ध्यान से एंड तक देखिए और समझिए। ओके, तो हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। चलिए दोस्तों, बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप यहाँ पर इस बटन को प्रेस करके वीडियो को कर दीजिए लाइक, उसके बाद इस लाल बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना बैटरी ट्रिक और सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस ट्रिक को अपने फ़ोन में यूज़ कर सकें। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि आज जो हम आपके फ़ोन के कैमरा की चार सेटिंग बताने जा रहे हैं, जिसकी वजह से दोस्तों आपकी बैटरी बहुत जल्दी से खर्च हो जाती है और दोस्तों आप दिन में कई बार अपना फ़ोन चार्ज करते हैं। तो दोस्तों इन चारों सेटिंग्स को आपको ज़रूर पता होना चाहिए और आप अपने फ़ोन के कैमरा में इन सेटिंग्स को ON करके रखेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी बैटरी काफ़ी ज़्यादा चलने लग जाएगी। तो चलिए दोस्तों बारी बारी से बात करते हैं चारों सेटिंग की और आपको चौथी सेटिंग तो ज़रूर देख के जाना है। तो सबसे पहले बात करते हैं पहली सेटिंग की। तो दोस्तों पहली सेटिंग को करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। अब दोस्तों आप जैसे सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग ढूंढ लेनी है ऐप्स की। तो यहाँ पर आपको ऐप्स की सेटिंग मिल जाएगी, तो यहाँ पर आपको चले आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन हैं वो सभी एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर अब आपको कैमरा ढूंढ लेना है इस तरीके से। तो यहाँ पर कैमरा ढूंढ लेना है। अब दोस्तों आप जैसे कैमरा पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाएगी बैटरी की। तो यहाँ पर आपको टैप करना है। अब दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, अनरिस्ट्रिक्टेड, ऑप्टिमाइज्ड, रिस्ट्रिक्टेड। तो दोस्तों यहाँ पर आपके फ़ोन में ऑप्टिमाइज्ड पर सेट होता है, तो इसे दोस्तों आपको क्या करना है, रिस्ट्रिक्टेड पर सेट करना है। याद करना रखना है दोस्तों कि आपको अनरिस्ट्रिक्टेड पर गलती से भी नहीं सेट करना है, आपको रिस्ट्रिक्टेड पर यानी कि सबसे लास्ट वाले पर सेट कर देना है। इससे दोस्तों होगा क्या कि आपकी बैटरी का जो यूसेज होगा वो बिल्कुल रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा बैकग्राउंड में, और जब भी आप कैमरा यूज़ करते थे उसके बाद अपने कैमरा को छोड़ देते थे तो बैकग्राउंड में आपकी battery बहुत जल्दी जल्दी कंज्यूम हुआ करती थी, ड्रेन हुआ करती थी, वो सारा प्रोसेस जो है रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा और इससे आपकी battery काफ़ी ज़्यादा चलने लग जाएगी। तो इसे दोस्तों आपको रिस्ट्रिक्ट पर क्लिक कर देना है, उसके बाद बैक चले आना। तो दोस्तों ये तो हो गई आपकी पहली सेटिंग। उसके बाद दोस्तों यहीं पर आपको थोड़ा सा ऊपर आना है और ऊपर आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाएगी, remove permission if app is unused. अब दोस्तों यहाँ पर ये सेटिंग बाय डिफ़ॉल्ट हो सकता है आपके फ़ोन में बंद हो, तो दोस्तों आपको इस सेटिंग को भी इस तरीके से ON कर लेना है। ओके, अब दोस्तों इससे होगा क्या कि आप जो भी परमिशन देते हैं बहुत सारे ऐप्स को कैमरा की, तो क्या होता है कि जब वो एप्लीकेशन बंद होती है तो बैकग्राउंड में जो आपका कैमरा होता है वो वहाँ पर रन किया करता है और उन ऐप्स की परमिशंस के थ्रू आपकी battery काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम होती है। तो यहाँ पर देखिए आप लिखा हुआ है कि if app is unused, तो अगर वो एप्लीकेशन यूज नहीं हो रहा होगा तो आपका कैमरा जो है वो बैकग्राउंड में रन नहीं करेगा, किसी भी एप्लीकेशन पर प्रोसेस नहीं करेगा और आपकी battery जो ड्रेन होती थी, रिड्यूस होती थी, वो बंद हो जाएगी। तो ये दूसरी सेटिंग भी आप लोगों को ज़रूर ON करके रखना है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपकी battery का बैकअप काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो दोस्तों ये तो दो सेटिंग हो गई जो आपको कैमरा के अंदर ज़रूर ON करके रखनी है। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरी सेटिंग की। तो दोस्तों तीसरी सेटिंग भी काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है और तीसरी सेटिंग करने के लिए आपको अपने कैमरा ओपन करना है और कैमरा ओपन करेंगे दोस्तों आप जैसे ही, तो यहाँ पर आपको ऊपर सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको सेटिंग वाले ऑप्शन में चले जाना है। और दोस्तों आप जब सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा लोकेशन टैग का। अब दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शन जो है बाय डिफ़ॉल्ट ON रहता है। इससे दोस्तों होता क्या है कि आपका कैमरा जो है वो जैसे ही आप ON करते हैं वो तुरंत आपकी लोकेशन सर्च करने लगता है। इससे दोस्तों आपके सीपीयू पर प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा लोड पड़ता है, आपका जो जीपीएस होता है वो काफ़ी ज़्यादा वर्क करने लग जाता है और आपका बैकग्राउंड काफ़ी जल्दी जल्दी रन होने लगता है। तो इससे दोस्तों आपकी battery बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म होने लगती है। तो इसे दोस्तों आपको बंद करके रखना है और आप जब ज़रूरत समझें कि हमें कैमरा को अपनी लोकेशन की परमिशन देनी तभी इसे ON करके रखिए। ओके, तो ये तीसरी सेटिंग भी आपकी battery को बहुत जल्दी ख़त्म करती है। अब दोस्तों बात करते हैं चौथी सेटिंग की, जिसके बारे में मैंने बताया था। और वैसे तो वो सेटिंग छोटी सी है लेकिन इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता। आप लोग कैमरा यूज़ करते हैं फ़ोटो लेने के लिए, सेल्फी लेने के लिए, लेकिन इस चीज़ की तरफ कोई भी ध्यान नहीं देता। जहाँ दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि जब हम कैमरा से अपने कोई फ़ोटो क्लिक करते हैं तो एक शटर साउंड आता है, यानी कि एक खिचिक की आवाज़ हमारे कैमरा से आती है। दोस्तों मान लीजिए आप 15, 20, 25 फ़ोटो खींच रहे हैं तो आवाज़ तो वो एक सेकंड की ही आती है, लेकिन वो टाइम पीरियड जो होता है काफ़ी लंबा हो जाता है और वो आवाज़ जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा battery रिड्यूस करती है। तो आप लोग अपने कैमरा की उस साउंड को, शटर साउंड को हमेशा बंद करके रखिए। इसके लिए दोस्तों आपको सेटिंग में जाना है और सेटिंग में आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा शटर साउंड का, तो आपको उसे बंद कर देना है। अब हो सकता है कि दोस्तों आपके फ़ोन में शटर साउंड का ऑप्शन ना हो, जैसा कि हमारे फ़ोन में भी नहीं है। तो इसके लिए दोस्तों आपको नीचे आना, नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा शूटिंग मेथड का, तो यहाँ पर आना है और यहाँ पर press volume key to पर क्लिक करना है और इसे दोस्तों आपको कंट्रोल सिस्टम वॉल्यूम पर इस तरीके से टैप कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप जब भी अपना कैमरा ओपन करेंगे तो आप अपने वॉल्यूम से इसे इस तरीके से बंद कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप जब भी कोई फ़ोटो क्लिक करेंगे तो आपके कैमरा से कोई भी साउंड नहीं आएगी। दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपने फ़ोन की बैटरी को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर सकते हैं। कैमरा की वजह से जो आपकी बैटरी ड्रेन हो रही थी, रिड्यूस हो रही थी, वो बंद हो जाएगी और आपकी बैटरी का बैकअप बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यही था इस video में। I hope आपको video पसंद आई होगी, video से कुछ सीखने को मिला होगा। video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी ऐसी video के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक अपना ख्याल रखिए। आपका दिन शुभ हो।